दोस्तों नमस्कार, Hindikunj में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं कवि सेनापति जी के साहित्यिक जीवन परिचय के बारे में बात करने चल रहे हैं। यदि आप Hindikunj चैनल पर पहली बार आए तो यूट्यूब पर Hindikunj चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा और साहित्य की नवीनतम जानकारी प्राप्त होती रहे। हम सभी जानते हैं कि सेनापति जी भक्ति काल के प्रमुख कवि माने जाते हैं। आपका जन्म पंद्रह सौ चौरासी अथवा पंद्रह सौ अट्ठासी में माना जाता है। इस प्रकार कवि भक्ति काल के अंतिम चरण में व रीति काल के प्रारंभिक चरण में आते हैं। सेनापति के काव्य में शायद इसीलिए भक्ति और रीति की प्रवृत्तियां एक साथ दिखाई पड़ती हैं। अन्य मध्यकालीन कवियों की तरह सेनापति के जीवन के विषय में कोई विशेष जानकारी नहीं मिल पाती। उन, उनकी रचना कवित्व रत्नाकर के माध्यम से हमें उनके जीवन परिचय के बारे में जानकारी मिलती है। तो कवित्व रत्नाकर में आपने लिखा है कि अपने वंश का परिचय दिया है। उनके पिता का नाम गंगाधर और पितामह का नाम परशुराम दीक्षित था। सेनापति की शिक्षा दीक्षा हीरामणि दीक्षित के अंतर्गत संपन्न हुई। सेनापति कवि का वास्तविक नाम प्रतीत नहीं होता या उनका उपनाम रहा होगा। आपके वंशज गंगा के किनारे अनुपम बस्ती के रहने वाले थे। कुछ विद्वानों का यह भी अनुमान है कि उनका संबंध मुसलमानी दरबार से था। राम रसायन के एक छंद से इस कथन की पुष्टि होती है। सेनापति किस मुसलमान शासक के यहाँ नौकर थे यह स्पष्ट नहीं है। जहांगीर के शासन काल में बुलंदशहर के अधिकांश बड़गुजर राजाओं ने मुसलमान धर्म स्वीकार कर लिया था। छतारी, दानापुर, धर्मपुर आदि के शासक इन्हीं बड़गुजरों के संतान थे। संभवतः सेनापति इन्हीं रियासतों में से किसी एक के दरबार में थे। सेनापति जी को अपने काव्य पर बड़ा ही अभिमान था। वे अपने काव्य को सुरक्षित रखना चाहते थे। वे कहते थे कि लोग केवल दूसरे कवियों से भाव ही नहीं चुराते, बल्कि पूरे का पूरा कवित्व ही उड़ा देते हैं। उन्होंने कवित्व रत्नाकर जिस कवि जिस कवि को समर्पित किया, उससे यह भी प्रार्थना की है कि वह उनके काव्य को सुरक्षित रखे। वह स्वयं भी इस बात के लिए सचेत रहा करते थे कि किसी कवि का भाव न चुराए और न ही किसी की नकल करें। अपने समकालीन कवियों के विषय में प्राय उन्होंने कोई बात नहीं लिखी है। उनका स्वाभिमान उनकी भक्ति परक रचनाओं में भी दिखाई पड़ता है। एक स्थान पर वो अपने आराध्य देव से कहते हैं, यदि तुम यह कहो कि मैं अपने कर्मों द्वारा ही इस भवसागर से पार हो जाऊंगा तो फिर मैं ही ब्रह्मा हूं और तुम्हें सृष्टिकर्ता मानना व्यर्थ है। अब बात करते हैं सेनापति जी की भक्ति भावना के बारे में। सेनापति जी मुख्यतः राम भक्ति ही थे। यद्यपि उनकी रचनाओं में कृष्ण और शिव संबंधी छंद भी है। शिव सिंह सरोज जी ने लिखा है कि इन महाराज ने वृंदावन में संन्यास लेकर सारी उम्र व्यतीत की है। सेनापति की किसी संप्रदाय विशेष में दीक्षित नहीं थे। उनके काव्य में विभिन्न देवी देवताओं और अवतारों की स्तुति मिलती है।
जिस प्रकार सेनापति के प्रारंभिक जीवन के विषय में कुछ नहीं मालूम पड़ता, उसी प्रकार उनकी मृत्यु के संबंध में भी कोई निश्चित रूप से नहीं कहा जा सकता। कवित्त रत्नाकर में इनका देहांत सोलह सौ उनचास लिखा गया है। कवि की अंतिम रचनाओं से स्पष्ट होता है कि वे बहुत वृद्ध हो चुके हैं। सेनापति का काव्य भक्ति काल और रीति काल की संधि रेखा का काव्य है, इसीलिए इसमें दोनों काल की प्रवृत्तियों का मिलन दिखाई पड़ता है। हम बात करते हैं सेनापति जी की रचनाओं के बारे में। तो सेनापति जी की दो रचनाओं का उल्लेख मिलता है, काव्य कल्पद्रुम और कवित्त रत्नाकर। तो एक है काव्य कल्पद्रुम और कवित्त रत्नाकर। काव्य कल्पद्रुम अपर्याय है, इसीलिए उसमें कैसी कविता थी इसका पता नहीं चल पाया है। कवित्त रत्नाकर उनका प्रसिद्ध ग्रंथ है, यह एक संग्रह ग्रंथ है। इसमें पांच तरंगे अथवा खंड हैं। पुनरावृत्ति वाले छंदों को छोड़ देने पर कवित्त रत्नाकर में कुल मिलाकर तीन सौ चौरासी छंद हैं। कवित्त रत्नाकर एक संग्रह ग्रंथ है, इसलिए इनमें संग्रहित रचनाओं में श्रृंगार, वीर, रौद्र, भयानक और शांत रस संबंधी रचनाएं पाई जाती हैं। स्वभावतः अन्य रसों की अपेक्षा श्रृंगार रस का अधिक विस्तार है। श्रृंगार रस के आलंबन विभाव नायक नायिका है। कवित्त रत्नाकर में स्वाभाविक वर्णन के जो थोड़े से अंश हैं वे बहुत ही सुंदर बन पड़े हैं। कवि का सौंदर्य उत्तम और मौलिक है। अब हम बात करते हैं उनकी भाषा शैली के बारे में। तो सेनापति जी की भाषा शैली काव्य के विषय की दृष्टि से भले ही सेनापति जी को भक्त कवियों को निकट रखा जा सके, परंतु काव्य शिल्प की दृष्टि से निश्चित ही रीतिकालीन कवियों के निकट जान पड़ते हैं। अन्य श्रृंगारी कवियों की तरह सेनापति जी के काव्य में भाषा की सजावट का अतिरिक्त आग्रह दिखाई पड़ता है। उनकी भाषा का सौंदर्य भावों की तन्मयता के फलस्वरूप न होकर अलंकारों की तड़क भड़क के कारण ही है। सेनापति जी ब्रज भाषा लिखने में दक्ष थे। उनके श्रेष्ठ कवितों पर विचार करते समय यह स्पष्ट हो जाता है कि साधारण शब्दों से वे सुंदर रचना कर पाते थे। उनकी भाषा में संस्कृत निष्ठ भाषा के नमूने भी मिल जाते हैं और उर्दू फारसी मिश्रित भाषा के नमूने भी। सेनापति जी की भाषा में प्रसाद व ओज गुण प्रधानता से पाए जाते हैं। ओजपूर्ण भाषा लिखने में आप पर्याप्त निपुण हैं। रामचंद्र शुक्ल जी कहते हैं कि इनकी कविता बहुत ही मर्मस्पर्शी और रचना बहुत ही प्रौढ़ प्रांजल है। जैसे एक ओर इनमें पूरी भावुकता थी, वैसे ही दूसरी ओर चमत्कार लाने की बड़ी निपुणता भी थी। तो इस प्रकार हम इस वीडियो के माध्यम से जान पाए कि सेनापति जी की भाषा शैली किस प्रकार है, उनकी रचनाएं कौन कौन है, काव्य कल्पद्रुम जो कि अभी मिलता अप्रिय है और वह प्राप्त नहीं हो पाई है, और कविता रत्नाकर इनकी प्रसिद्धि का मुख्य आधार है, और इनकी भक्ति भावना किस प्रकार है और इनका जीवन परिचय क्या है। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से कवि सेनापति जी के जीवन परिचय साहित्यिक साहित्यों के बारे में आप जानकारी प्राप्त कर पाए होंगे। यदि आपको ये लेख लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप या लेख लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं। और भी हिंदी साहित्यकारों के जीवन परिचय और अपने अध्ययन से जुड़े हुए अध्ययन सामग्री यदि आपको चाहिए तो आप Hindikunj डॉट कॉम को विजिट करें। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। धन्यवाद।